उनके अंदर चलती है एस्ट्रस साइकिल। इस साल neet में भी क्वेश्चन आया था, देखो neet में आया था। मेंस्ट्रुअल फेज में होगा क्या, दो जगह देखना, यूट्राइन वॉल में क्या होगा और यहां पर ओवरी के अंदर क्या होगा, दोनों स्टेज पे निगाह करना। अब कहानी चालू होगी किसकी, आप बोलोगे अब कहानी चालू होगी सर मेंस्ट्रुअल साइकिल की। एक्चुअली यहां पर भी वही है, पर यहां डिफरेंट फेजेस हैं जो एकदम ब्रेन में सेट करने वाले हैं, ठीक है। ये एक साइकिल है जो फीमेल में स्टार्ट होती है, कहां से कब स्टार्ट होती है, वही 11-12 साल वाली उम्र, 11-12 साल वाली उम्र। क्या इसको बोलते हैं साइकिल को, इस साइकिल को बोलते हैं मेंस्ट्रुअल साइकिल, ठीक है। और उस एज को बोलते हैं जब स्टार्ट होती है मिनार्के, और कब तक चलती है मेनोपॉज, यानी स्टार्ट, जब स्टार्ट होती है साइकिल उसको बोलते हैं मिनार्के, ग्यारह बारह, ग्यारह बारह वाले, ग्यारह बारह साल वाली उम्र, और कब तक चलती है, 50 साल की उम्र तक चलती है। According to NCERT, according to NCERT उसको बोलते हैं मेनोपॉज, क्योंकि वहां साइकिल रुक जाती है। क्लियर है बिल्कुल? Okay. Reproduction in organism botany में चलेगा, ठीक है, तरुण सर कराएंगे आपको, टेंशन मत लो, ठीक है, क्योंकि वो डिलीटेड टॉपिक में होगा इसलिए सर हो सकता है उसको लास्ट में लेंगे, हो सकता है, ठीक है। ओके, जूलॉजी यहीं से स्टार्ट होगी, अभी इसमें कोई डिलीटेड टॉपिक नहीं है, स्टार्टिंग में सिर्फ एक ही डिलीटेड टॉपिक है इसमें, ठीक है, strategy for enhancement in food production, उसमें जूलॉजी वाला पार्ट, ब्रीडिंग वाला पार्ट मैं लास्ट में कराऊंगा, टेंशन नहीं करो, एकदम परफेक्टली लेके चलेंगे। तो बेसिक समझ में आया। तो आज हम क्या पढ़ने वाले, मेंस्ट्रुअल साइकिल। कितने दिन की होती है ये साइकिल? आप बोलोगे सर ये 28 29 प्लस माइनस 2 डेज हो सकते हैं, 28 से 29 दिन की होती है, प्लस माइनस 2 डेज हो सकते हैं। क्लियर है बिल्कुल? क्लियर है बिल्कुल, ठीक है। ये फीमेल, कौन सी फीमेल? आप बोलोगे प्राइमेट्स, ठीक है, स्पेशली, ठीक है, एप, मंकी, ह्यूमन, ठीक है, इनके अंदर चलती है। Other than, other than primates, जो प्राइमेट नहीं है उनमें कौन सी साइकिल चलती है? उनमें एस्ट्रस साइकिल चलती है, वो अलग साइकिल है, एस्ट्रस साइकिल, नाम पता होना चाहिए। अदर देन लिख सकते हो नोटेबल पॉइंट, ह्यूमन, ठीक है, एप और मंकी जो होते हैं, ठीक है, जो प्राइमेट्स हैं, इनके अंदर तो मेंस्ट्रुअल साइकिल चलती है इनकी फीमेल्स में, और अदर देन प्राइमेट्स जो मैमल्स होते हैं उनके अंदर चलती है एस्ट्रस साइकिल। इस साल neet में भी क्वेश्चन आया था, देखो neet में आया था, और जबकि एस्ट्रस साइकिल का तो जिक्र है ही नहीं एनसीईआरटी में। समझ में आ गया? तो कभी-कभी कुछ चीजें आउट ऑफ एनसीईआरटी आ जाती हैं, जूलॉजी में ही आती हैं, बॉटनी लग पूरी एनसीईआरटी से मिल जाती है, पूरी फुल एनसीईआरटी से मिल जाती है, ठीक है, क्लियर है बिल्कुल। तो अदर देन जितने भी प्राइमेट्स होते हैं उनमें तो एस्ट्रस साइकिल चलेगी। अब यहां क्या पढ़ने वाले हैं? मेंस्ट्रुअल साइकिल पढ़ने वाले हैं, ठीक है।
ठीक है, 29 डेज की होती है। उसमें कुछ फेज होते हैं, जैसे मेंस्ट्रुअल फेज होती है, उसमें ब्लीडिंग होती है, ठीक है। फिर सेकंड फेज की हम बात करेंगे प्रोलिफरेटिव फेज या फॉलिक्यूलर फेज, जिसमें फॉलिकल का डेवलपमेंट होता है, ठीक है। प्रोलिफरेशन ऑफ एंडोमेट्रियम होता है, समझाऊंगा अभी मैं सारी बातें, ठीक है, समझना मेरी बात, एक एक चीज को मैं लेके चलूंगा स्टेप बाय स्टेप। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा मेंस्ट्रुअल फेज। मेंस्ट्रुअल फेज कितने दिन की बताई थी मैंने? एक से पांच दिनों की, एक दो तीन चार पांच, एक से पांच दिनों की मेंस्ट्रुअल फेज होती है। तो मेंस्ट्रुअल फेज में होगा क्या? दो जगह देखना, यूट्राइन वॉल में क्या होगा और यहां पर ओवरी के अंदर क्या होगा, दोनों स्टेज पे निगाह करना। मैं स्टार्ट कर रहा हूं मेंस्ट्रुअल फेज। तो जगह देखो, मेंस्ट्रुअल फेज में यूट्राइन वॉल के अंदर क्या होगा, ओवरी के अंदर क्या होगा, समझना मेरी बात, ठीक है। मेंस्ट्रुअल फेज में आप देखो क्या होगा, मेंस्ट्रुअल फेज में देखो ये ब्लीडिंग हो रही है, ये ब्लीडिंग हो रही है, समझ में आया, ब्लीडिंग हो रही है। और ध्यान से देखोगे यहां मेंस्ट्रुअल फेज में ब्लीडिंग होती है तो प्राइमरी फॉलिकल तैयार होते हैं आगे बढ़ने के लिए, प्राइमरी फॉलिकल तैयार होती है आगे बढ़ने के लिए, समझ रहे हो। यहां ब्लीडिंग हुई, यहां प्राइमरी फॉलिकल तैयार हुए, ठीक है, ठीक है, यहां तक समझ में आ गया। तो एक फेज समझ में आ गई, मेंस्ट्रुअल फेज। तो मेंस्ट्रुअल फेज में समझ में आ गया होगा क्या होता है, ठीक है। मैं दोबारा से रिपीट कर रहा हूं, दोबारा से रिपीट कर रहा हूं। मेंस्ट्रुअल फेज में ध्यान से देखो, मेंस्ट्रुअल फेज में क्या होगा, ये ब्लीडिंग हुई, ये ब्लीडिंग हुई, ये ब्लीडिंग हुई, ये ब्लीडिंग हुई, एक से पांच दिनों तक ब्लीडिंग चल रही है, कंटिन्यू ब्लीडिंग चल रही है, ठीक है, एक से पांच दिनों तक कंटिन्यू ब्लीडिंग चल रही है। फिर से देखो यहां क्या होगा, यहां ध्यान से देखो, ये ये प्राइमरी फॉलिकल निकला, ये तैयार हो गया, ये तैयार हो रहा है, ये तैयार हो गया। ये एक से पांच दिनों में ये काम होता है, एक से पांच दिनों में सिर्फ इतना ही काम होता है। अब आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, अगली फेज कौन सी आएगी जिसमें एंडोमेट्रियम दोबारा से बनेगी, समझना कितने दिन से, छह से लेकर के चौदहवें दिन तक, ठीक है। इसको बोलते हैं प्रोलिफरेटिव फेज, फॉलिक्यूलर फेज बोल सकते हो, फॉलिक्यूलर फेज। तो फॉलिक्यूलर फेज स्टार्ट हो गई, ध्यान से देखोगे एंडोमेट्रियम बन रही है, ये एंडोमेट्रियम बन रही है, ध्यान से देखो बन रही है, बन गई, ठीक है। बारहवें दिन तक तो बन चुकी है, तैयार है, बारहवें दिन तक एंडोमेट्रियम तैयार है, क्योंकि तेरह और चौदहवें दिन के अंदर ओव्यूलेशन होने की प्रोबेबिलिटी है। एंडोमेट्रियम तैयार है, समझ रहे हो ना मेरी बात, एंडोमेट्रियम तैयार है। अब ध्यान से इधर देखो, ओवरी में क्या हो रहा है, ओवरी में क्या हो रहा है। अच्छा ये तो पहले ये होगी मेंस्ट्रुअल फेज, अच्छा फिर इसे स्टार्ट है, कोई नहीं, दो मेंस्ट्रुअल फेज हुई, मेंस्ट्रुअल फेज के बाद फॉलिकुलर फेज में ध्यान से देखो ये बन चुका, अब ये आगे बढ़ेगा सेकेंडरी, टर्शरी, ग्राफियन, ये बन गया ग्राफियन फॉलिकल, तैयार है, ग्राफियन फॉलिकल ओव्यूलेशन के लिए तैयार है, एग को बाहर निकालने के लिए तैयार है। कौन कौन तैयार है? ग्राफियन फॉलिकल, ठीक है। तो इतने दिनों के अंदर ग्राफियन फॉलिकल तैयार हो जाता है ओवा को बाहर रिलीज करने के लिए। अब समय आ गया, समय आ गया ओव्यूलेशन का। अब ध्यान से देखना ओव्यूलेशन में क्या होगा। ओव्यूलेशन में यहां कुछ भी नहीं होगा, ओव्यूलेशन में यहां फोकस करो, यहां कुछ भी नहीं होता है, सिर्फ यहां फोकस करना है। तेरह चौदह दिन में, चौदहवें दिन, तेरहवें दिन एस्ट्रोजन का लेवल बढ़ता है, समझाऊंगा अभी। चौदहवें दिन ओव्यूलेशन होगा और सेकेंडरी oocyte फैलोपियन ट्यूब में जाएगा, सेकेंडरी oocyte निकल के फैलोपियन ट्यूब में जाएगा। अब देखो ओव्यूलेशन ध्यान से देखोगे यहां क्या हो रहा है ओव्यूलेशन में, ये हुआ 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 और ये फटा, ये निकला, ये गया, ये निकला, ये निकला, ये निकला, गया ना, ये सेल्स निकल गए, ये जा रहा है कहां पर, आप बोलोगे फैलोपियन ट्यूब के अंदर। चौदहवें दिन ओव्यूलेशन हो गया, हो गया ना। अब क्या होगा, अब ल्यूटियल फेज होगी। ल्यूटियल फेज में एक तो मैंने बताया था एंडोमेट्रियम दोबारा से थिक होगी और एंडोमेट्रियम को मेंटेन किया जाएगा प्रोजेस्ट्रॉन की हेल्प से और सिक्रेटरी बनाया जाएगा। तो आगे की फेज देखो जो पंद्रहवें दिन से स्टार्ट होगी और चली चली चली, एंडोमेट्रियम और थिक हो रही है, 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 थिक हो चुकी, समझ रहे हो। और साथ साथ में क्या होता है, यहां पर कॉर्पस ल्यूटियम बन जाता है। अच्छा गायब हो गया, कोई नहीं कोई नहीं, इसको दोबारा से एक बार रिपीट कर देता हूं मैं, समझना। मेंस्ट्रुअल फेज हो गई एक से पांच दिन की, और छठवें दिन से, ठीक है, फॉलिकुलर फेज चालू हो गई आपकी। फॉलिकुलर फेज, फॉलिकुलर फेज, ये गया गया गया, ये तैयार हो गया। और फॉलिकुलर फेज के बाद ओव्यूलेशन स्टार्ट होगा। ओव्यूलेशन, ये ओव्यूलेशन, ये निकला एग तैयार है ओव्यूलेशन के लिए, ठीक है, ये ओव्यूलेशन करा दो, ये गया, देखो ये, ये निकल के इसमें जाएगा, ये फिंगर, ये गया अंदर, गया अंदर, और अंदर जाते ही कॉर्पस ल्यूटियम बनेगा, कॉर्पस एल्बिकन्स बन के डिजनरेट कर जाएगा। कॉर्पस ल्यूटियम बना, कॉर्पस एल्बिकन्स बन के डिजनरेट कर जाएगा। अट्ठाईस दिन की साइकिल पूरी हो गई। समझ में आई या नहीं आई? अट्ठाईस डेज की साइकिल एकदम कंप्लीटली, समझ रहे हो, पूरी कंप्लीट हो चुकी है। ज्यादा समझ में आया नहीं आया? बेसिक, अभी बेसिक कराया मैंने, ठीक है। अब इसको मैं एक तरीके से और दिखाता हूं, एक तरीके से और रिप्रेजेंट करूंगा, समझना मेरी बात। इस बेसिक को एक तरीके से हम रिप्रेजेंट और करेंगे, ठीक है। इसको मैं एक तरीके से और दिखा रहा हूं इन सारी फेज को, इसमें आपको हार्मोन के सारे स्टेज भी दिखेंगे, ठीक है, समझने की कोशिश करना। पहला दिन, ये दिन समझना, दिन दे रखे सारे, अट्ठाईसवें दिन तक की बात करूंगा। यहां पर भी देखोगे, और ये ऊपर वाला पार्ट तो मान लो ओवरी का है, ये यूट्राइन वॉल का है, समझना। ये पूरा स्ट्रक्चर दिखाने की कोशिश कर रहा हूं। पहले दिन, पहले दिन क्या होगा, first day F L H F S H estrogen progesterone. Second दिन, दूसरे दिन क्या होगा, ये तैयार हो गया। तीसरे दिन, चौथे दिन, पांचवें दिन, पांचवें दिन तक तो ब्लीडिंग हो रही है, पांचवें दिन तक तो ब्लीडिंग हो रही है। First day to five day bleeding हो रही है, ठीक है, कुछ भी नहीं हो रहा है। इसको हम कौन सी फेज बोलते हैं, मेंस्ट्रुअल फेज बोलते हैं। Day one to day five menstrual phase है, ओनली ब्लीडिंग, ओनली ब्लीडिंग, समझना। अब क्या होगा, सेकंड फेज कौन सी आएगी मेंस्ट्रुअल के बाद, भाई यहां पर डेवलपमेंट ऑफ एंडोमेट्रियम होगा, समझ रहे हो? इसको बोलते हैं प्रोलिफरेटिव फेज, ठीक है, प्रोलिफरेटिव फेज, समझ गए ना मेरी बात? क्योंकि ओवरी में क्या हो रहा है, फॉलिकल का डेवलपमेंट, तो फॉलिकुलर फेज, ठीक है। अब देखो, अब जो फॉलिकल डेवलपमेंट चालू हो जाएगा, फॉलिकल का डेवलपमेंट चालू, सेकेंडरी फॉलिकल, ये सेकेंडरी फॉलिकल, ये कैविटी बन गई टर्शरी फॉलिकल, और टर्शरी फॉलिकल के बाद ये बन गया ग्राफिन फॉलिकल, ये तैयार हो गया, ये ग्राफिन फॉलिकल, यहां तक ग्राफिन फॉलिकल है, ये ग्राफिन फॉलिकल है। तो तेरहवां दिन है, तेरहवां दिन है, तेरहवें दिन में ग्राफिन फॉलिकल तैयार है ओव्यूलेशन के लिए, तेरहवें दिन ग्राफिन फॉलिकल तैयार है ओव्यूलेशन के लिए, तेरहवें दिन ग्राफिन फॉलिकल तैयार है ओव्यूलेशन के लिए। डे थर्टीन टू फिफ्टीन इनके बीच में क्या होने वाला है, समझना मेरी बात। ग्राफिन फॉलिकल तैयार है, समझना, यहां पर एलएच और एफएसएच की पीक आएगी चौदहवें दिन, फोर्टीन्थ डे की बात कर रहा हूं, एलएच और एफएसएच की पीक आएगी। अब तक एस्ट्रोजन का लेवल बढ़ चुका था, अब आगे प्रोजेस्ट्रॉन भी बढ़ेगा, क्योंकि बढ़ा हुआ एस्ट्रोजन ही तो इस फॉलिकल का डेवलपमेंट कर रहा था, ये बढ़ा हुआ एस्ट्रोजन फॉलिकल का डेवलपमेंट कर रहा था। अब समझना, अब ओव्यूलेशन करा देते हैं, चौदहवें दिन क्या हो जाएगा, ओव्यूलेशन। फोर्टीन्थ डे क्या हो गया, ये हो गया ओव्यूलेशन, ये गया, ये गया, ये गया, और ये हो गया ओव्यूलेशन, ये निकल गया ओवा। ओवा कहां चला गया, फैलोपियन ट्यूब के अंदर। ओवा कहां चला गया, फैलोपियन ट्यूब के अंदर। अब ये जो फटा हुआ पार्ट बचा था ये ग्लैंड में कन्वर्ट होगा। पंद्रहवें दिन से चालू ये बन गई ग्लैंड। कौन सी ग्लैंड बन गई, कॉर्पस ल्यूटियम। सिक्सटींथ डे कौन सी ग्लैंड बन जाएगी, कॉर्पस ल्यूटियम। अब कॉर्पस ल्यूटियम और बड़ा होगा, ये बन गया बेस्ट कॉर्पस ल्यूटियम। कौन बना रहा है इस कॉर्पस ल्यूटियम को, LH hormone. LH hormone corpus luteum को बना रहा है। और कॉर्पस ल्यूटियम क्या रिलीज करेगा, ये कॉर्पस ल्यूटियम एस्ट्रोजन को भी रिलीज कर रहा है और सॉरी एस्ट्रोजन को भी रिलीज कर रहा है और प्रोजेस्टेरोन को भी रिलीज कर रहा है। फिर चौबीस से पच्चीसवें दिन आकर के ये और होगा, बड़ा हो जाएगा, बड़ा होते ही डाउन होना चालू, डाउन होना चालू, डाउन होना चालू, और ये खत्म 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 खत्म। अट्ठाईसवें दिन पर ये बन गया कॉर्पस एल्बिकैंस। क्यों बन गया? क्योंकि यहां पर अचानक से एलएच कम होना चालू हो गया, एलएच कम होना चालू हो गया, और एलएच कम होते ही ये डिजनरेट कर जाता है, बन जाता है कॉर्पस एल्बिकैंस। समझ में आया? तो इस तरीके से भी ये पूरी साइकिल समझ में आई होगी कि किस स्टेज पर क्या हो रहा है, कौन सी पीक कब आ रही है। समझना, फिर से बता रहा हूं मैं, फिर से बता रहा हूं, पहले दिन से पांचवें दिन तक क्या हो रहा है, ध्यान से देखो, मेंस्ट्रुअल फेज, फिर पांच से लेकर के तेरहवें दिन तक follicular phase, development of follicle, या एंडोमेट्रियम के अंदर एंडोमेट्रियम बन रही है तो आप बोल सकते हो उसको, ठीक है, प्रोलिफरेटिव फेज, क्योंकि प्रोलिफरेशन बोलते हैं। चौदहवें दिन क्या होगा, ओव्यूलेशन, चौदहवें दिन क्या होगा, ओव्यूलेशन। और पंद्रहवें दिन से लेकर के अट्ठाईसवें दिन तक की फेज को क्या बोलेंगे, luteal phase, development of corpus luteum और कॉर्पस एल्बिकेंस। अब किस दिन कौन से हार्मोन की पीक कहां आती है, किस दिन कौन सा, समझ रहे हो, एस्ट्रोजन प्रोजेस्टेरोन की पीक कहां आती है, एक एक चीज क्रिस्टल क्लियर हुई होगी दिन के हिसाब से। समझ में आया?